Brought to you by Gamezy. Win up to rupees 5 crores every day. Download the app now.
BCCI ने पत्रकार Boria Majumdar को दो सालों के लिए बैन कर दिया है। Majumdar द्वारा wriddhiman saha को धमकाने के मामले में बीसीसीआई ने ये कार्रवाई की है। बीसीसीआई ने प्रेस रिलीज जारी कर ये जानकारी दी है। बीसीसीआई ने Rajiv Shukla, Arun Singh Dhumal और Prabhtej Singh Bhatia की एक तीन सदस्यों की कमेटी का गठन किया था। जांच के बाद Majumdar को दोषी पाया गया है, जिसके बाद उन पर दो साल का बैन लगा दिया गया है। बुधवार को बीसीसीआई द्वारा सभी राज्य एसोसिएशन और अन्य क्लब को एक चिट्ठी लिख सूचित कर दिया गया कि Boria Majumdar को भारत में क्रिकेट के सभी इवेंट से बैन किया गया है। इसका मतलब भारत में होने वाले किसी भी घरेलू या अंतर्राष्ट्रीय मैच को Boria Majumdar कवर नहीं कर पाएंगे, ना ही वह किसी को प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा हो पाएंगे। बीसीसीआई के आदेश के मुताबिक अगले दो साल तक वह किसी खिलाड़ी से संपर्क नहीं रख पाएंगे, ना ही बीसीसीआई से जुड़े किसी भी क्रिकेट संघ या क्लब से उनका कोई संबंध रहेगा। पूरा मामला आपको बताते हैं। इस साल श्रीलंका दौरे पर wriddhiman saha को टीम इंडिया में जगह नहीं मिली। साहा के लिए टीम इंडिया के दरवाजे लगभग बंद हो गए। उन्हें चयनकर्ताओं की तरफ से कह दिया गया कि अब आप संन्यास ले सकते हैं। बीसीसीआई युवा खिलाड़ियों में इन्वेस्ट करना चाहता है, अब आपकी जगह टीम इंडिया में नहीं बनती है। टीम इंडिया का ऐलान होते ही Majumdar ने wriddhiman saha का इंटरव्यू लेना चाहा, लेकिन साहा ने इंटरव्यू देने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। बस फिर क्या था, Boria Majumdar ने wriddhiman saha को धमकी दे डाली, जिसका साहा ने व्हाट्सएप चैट का स्क्रीनशॉट शेयर किया। उन्होंने कैप्शन में लिखा, भारतीय क्रिकेट के लिए इतना कुछ योगदान देने के बाद मुझे सो कॉल्ड आदरणीय जर्नलिस्ट से ये दिन देखना पड़ रहा है, पत्रकारिता कितनी गिर गई है। हालांकि शुरुआत में उन्होंने पत्रकार के नाम का खुलासा नहीं किया, लेकिन फिर इस मामले ने तूल पकड़ लिया। बीसीसीआई द्वारा गठित तीन सदस्यों की जांच समिति के सामने wriddhiman saha ने Boria Majumdar का नाम लिया। भारत के इस विकेटकीपर ने बीसीसीआई उपाध्यक्ष Rajiv Shukla, कोषाध्यक्ष अरुण धूमल और बीसीसीआई एपेक्स काउंसिल के मेंबर Prabhtej Singh Bhatia के सामने अपनी पूरी बात रखी। मीटिंग के बाद जब पत्रकारों ने साहा से मामले के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा, मैंने समिति को वो सब कुछ बता दिया है जो मैं जानता हूं। मैंने उनके साथ सारी जानकारी साझा की। मैं अभी आपको ज्यादा कुछ नहीं बता सकता। बीसीसीआई ने मुझसे बाहर मीटिंग के बारे में बात नहीं करने को कहा है, क्योंकि वे आपके सभी सवालों का जवाब देंगे। wriddhiman saha के नाम का खुलासा करते ही मशहूर यूट्यूबर Boria Majumdar ने इस बात की पुष्टि कर दी कि साहा को उन्होंने ही व्हाट्सएप मैसेज भेजे थे। बोरिया ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक नौ मिनट का वीडियो शेयर किया और कैप्शन में लिखा, हर कहानी के दो पहलू होते हैं। रिद्धि ने व्हाट्सएप चैट के स्क्रीनशॉट के साथ छेड़छाड़ की है, जिसकी वजह से मेरी इज्जत और विश्वसनीयता को नुकसान पहुंचा है। मैंने बीसीसीआई से निष्पक्ष सुनवाई का अनुरोध किया है। मेरे वकील wriddhiman saha को मानहानि का नोटिस दे रहे हैं। सच्चाई की जीत होने दें। वीडियो शेयर कर Boria Majumdar ने साहा पर उनकी चैट से छेड़छाड़ कर सहानुभूति बटोरने की कोशिश का इल्जाम लगाया। Boria Majumdar ने जांच कमेटी के सामने अपनी सफाई पेश की थी और सभी आरोपों को नकारा था। हालांकि जांच में चीजें Boria Majumdar के हक में नहीं गईं और अब कमेटी के फैसले के आधार पर बीसीसीआई ने Boria Majumdar पर बैन लगा दिया है।
आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी रविराज ने। मेरा नाम है दिव्यांशी, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।